Hello friends, welcome to IMPETUS CLASSES. तो ongoing SBI PO prelims 50 puzzle and sitting arrangement में आज की एक नई PUZZLE है। ये PUZZLE भी रेक्टेंगुलर या स्क्वायर टेबल बेस्ड है। एट फ्रेंड्स हैं, इनसाइड आउटसाइड फेस करके बैठे हैं। तो चलिए PUZZLE शुरू करते हैं। तो सबसे पहले लिखा है eight friends J K L M N O P and Q are sitting around a square table such that four of them sit in middle and four on corners. आठ फ्रेंड्स हैं, एक स्क्वायर टेबल के चारों तरफ बैठे हैं, कुछ इस तरह कि फोर मिड में हैं और फोर कॉर्नर में हैं, कुछ इस तरह ये बैठे हुए हैं। फिर लिखा है the one faces the corner face towards the centre and at the middle side one are the facing opposite the centre. तो जो भी कॉर्नर पे बैठे हैं वो सेंटर की तरफ फेस कर रहे हैं और जो कि मिडिल साइड में या साइड बीचों बीच बैठे हैं वो सेंटर के अपोजिट यानी कि आउटसाइड फेस कर रहे हैं। इसको भी हम ड्रॉ कर लेते हैं। तो ये हमने कर लिया। अब आते हैं कंडीशंस में जो कि PUZZLE की क्या क्या गिवन है। सबसे पहले लिखा है L sits second to the right of J, J के सेकंड राइट में एल है, ये हमने नोट कर लिया। There are two persons between L and M, L से दो पर्सन छोड़ के एम है, ये भी हमने कर लिया। फिर है M and N sit opposite to each other, मतलब एम के सामने एन बैठता है, तो यहाँ एम लिखा है, इसी के सामने एम ऐसे कर दिया तो ये हो गया एम के सामने एन वैसे बैठेगा। फिर अगली लाइन है one person sit between N and O who is not an immediate neighbour of J. देखिए one person sit between N and O, एक पर्सन बैठेगा एन और ओ के बीच में, और O who is not, who जब भी लगा होता है तो वो इस वाले पर्सन के लिए होता है जो उसके पास में हो, तो ओ जो कि नहीं है, क्या नहीं है, immediate neighbour of J, O J का इमीडिएट नेबर नहीं है। तो one person sits between N and O, तो एन से एक पर्सन छोड़ के ओ आएगा और ओ जो है वो जे का इमीडिएट नेबर नहीं है, तो ओ के अगल बगल हम जे को लिख के ऐसे क्रॉस कर देंगे, तो ये हो गया। फिर लिखा है N sits second to the left of P, P के सेकंड लेफ्ट में एन आएगा, तो पी के सेकंड लेफ्ट में एन आ गया, ये हमने नोट कर दिया। Q is not an immediate neighbour of M, Q जो है वो एम का इमीडिएट नेबर नहीं है, तो एम के अगल बगल हमने क्यू लिख के इस तरह क्रॉस कर दिया। फिर है Q does not sit at the corner of table, Q जो है वो टेबल के कॉर्नर पे नहीं बैठता, अगर क्यू कॉर्नर पे नहीं आता तो क्यू कहाँ आएगा, मिड में आएगा। तो ये इतना हमने जो कंडीशंस थी उसको नोट कर ली। अब हम किससे स्टार्ट करें, ये देखिए मैक्सिमम हमको ये चीज़ पता होनी चाहिए एग्जाम में इतना या, या हम इतनी ज़्यादा प्रैक्टिस कर ले कि एक हमको इंसाइट आ जाए कि हम किस PUZZLE से किस कंडीशन शुरू करते हैं। अब हम चलिए शुरू करते हैं, जो जनरल मैक्सिमम बच्चे यही करते हैं कि एकदम पहली लाइन से वो PUZZLE करना चालू कर देते हैं, तो हम भी यही करते हैं। जे के सेकंड राइट में एल है, पर हमको ये नहीं पता जे इनसाइड है कि आउटसाइड है, तो एक बार हम जे को इनसाइड बिठाते हैं, एक बार जे को आउटसाइड। जब इनसाइड है तो उसके राइट में, राइट यहाँ हो जाएगा, एल यहाँ आ जाएगा। जब आउटसाइड है तो भी उसके राइट में एल यहाँ आ जाएगा। तो ये हमने कर लिया। अब एल दो छोड़ के एम है और एम के सामने एन है। अब एल एक दो छोड़ के एम यहाँ भी आ सकता है, एक दो छोड़ के एम यहाँ भी आ सकता है। तो ऑलरेडी यहाँ पर दो पॉसिबिलिटी हैं। अब अगर हम एल दो छोड़ के एम रखें तो हमारे पास फिर एक यहाँ पे और एक यहाँ पे, फिर और इसकी दो पॉसिबिलिटी, ऐसे ही एल से एक दो छोड़ के एम और ऐसे ही एल एक दो छोड़ के एन यहाँ आ गया, तो इसकी भी एक पॉसिबिलिटी। तो दो दो अब हमारे पास कितनी पॉसिबिलिटी हो जाएंगी, इस तरह चार पॉसिबिलिटी हो जाएंगी। और एक प्री लेवल PUZZLE में या प्री लेवल को अगर आप एग्जाम दे रहे हैं वहाँ पे आप 20 मिनट के अंदर चार पॉसिबिलिटी क्रिएट करेंगे, वो भी इस तरह, तब तो फिर आपका एग्जाम पास हो चुका। बहुत समय लग जाएगा। फिर इसके बाद आप इस 5 नंबर के प्रेशर में आगे आने वाले 25-30 क्वेश्चन जो कर सकते हो वो भी आप गवा दोगे, और 20 मिनट में ये अच्छा खासा आपका 3 से 4 5, 5 से 7 मिनट आपका ये खराब कर देगा। तो हम कभी भी ऐसे स्टेटमेंट शुरू नहीं करेंगे जिसमें आगे चल के 4-5 पॉसिबिलिटी बनने के हमारे पास चांसेस हों। तो जब इससे नहीं तो किससे, अब देखते हैं। पहले उसके लिए हम ये वाला जो भी हमने किया है इसको रफ कर देते हैं। तो अब चालू करते हैं हम इस पॉसिबिलिटी से। पी के लेफ्ट में एक छोड़ के एन, एन के सामने एम और एम से दो छोड़ के एल। पी से एक छोड़ के एन, फिर यहाँ पे आएंगे एन, एन के सामने एम और एम से दो छोड़ के एल। इतना करते हैं। पहले हम पहले हम सिर्फ इसको फिट करते हैं पी से एक लेफ्ट में एन। तो एक बार हमको फिर नहीं पता पी इन फेसिंग कर रहा है कि आउटसाइड से, एक बार हम इनसाइड पी को रखेंगे, एक बार आउटसाइड। तो जब पी के इनसाइड है तो एन यहाँ हो जाएगा लेफ्ट में, जब आउटसाइड है तो एन यहाँ हो जाएगा लेफ्ट में। तो हमारा ये हो तो हो गया। अब एन के सामने क्या है, एन है, एन के सामने है एम, तो इधर आ जाएगा, इधर एन के अपोजिट ये एम आ जाएगा। इतना हो गया। इसके अलावा एक चीज और दी गई है कि एन से एक छोड़ के ओ भी है, ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट था। अगर एन से एक छोड़ के पी है, एन से ही एक छोड़ के ओ है, तो सीधी सी बात है अगर हम एन लें और एन से एक छोड़ के पी इधर लिख दें तो हम इसी तरफ एन से एक छोड़ के ओ नहीं लिख सकते। तो हम ओ के लिए कहाँ लिखना पड़ेगा हमको, ओ इधर लिखना पड़ेगा। तो ये भी एक, एक अच्छा की पॉइंट कह सकते हैं कि जब एक ही पर्सन के सेम गैप में दो, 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 दो के दो इंसान बैठे हो या एक एक गैप में दो बैठे हो या जो भी हो, दोनों साइड उसके डबल एक सेम गैप हो, तो हमें मानना चाहिए कि वो पर्सन बीचों बीच आएगा और बाकी दोनों पर्सन उसके अपोजिट डायरेक्शंस में आएंगे। तो यहाँ पे ये चीज़ है, पी से एक छोड़ के एन था या एन के एक गैप में पी था, ऐसे ही एन के एक गैप में ओ है। अब एन यहाँ आ गया, एक गैप में ओ यहाँ तो आ नहीं सकता, तो एन से एक गैप में ओ यहीं आएगा। इसी तरह एन के एक पर्सन छोड़ के पी यहाँ बैठा है तो एन से एक पर्सन छोड़ के ओ यहाँ आ जाएगा। तो हमारी ये वाली कंडीशन भी हो गई और एन के सामने एम भी हो गया। इतना हमने कर लिया। अब हम जरा इसको पेन को थोड़ा चेंज कर देते हैं ताकि आगे समझने में आसानी हो जाए।
अब हमारे पास है कि एम, ये कंडीशन ही बाकी रह गई थी हमारी, ये लिखी थी उसको हमने रफ कर दिया, एल दो छोड़ के एम, एम से दो छोड़ के एल, और जो एल आएगा वो जे के सेकेंड राइट में आएगा एल। तो अब देखिए एम से अगर हम एक दो छोड़ के एल यहाँ रखते हैं, अगर हम एल को यहाँ रखते हैं तो जे का सेकेंड राइट, अब हम जे को यहाँ रखें तो जे से ये लेफ्ट हो जाएगा, तो यहाँ जे आ नहीं सकता, तो जे को हम यहीं रखेंगे क्योंकि एल से जे के बीच में एक ही गैप है, तो एक गैप में एल से ए या तो यहाँ आएगा एल से एक गैप, या तो एल से एक गैप में कोई बंदा यहाँ आएगा जे। अगर हम जे को यहाँ रखते हैं तो जे के राइट में एक छोड़ के एल आ गया, ये हमने यहाँ पे एकदम फिट कर दिया, हमारा सही भी आ रहा है। और फिर इसके अलावा एक ये था केस था कि एम से दो छोड़ के एल यहाँ भी आ सकता था, वो हमने क्यों नहीं किया, आगे हम इसको हम देखेंगे। भाई हमने एकदम सही कर लिया, अगर ये कंडीशन गलत हो जाएगी तो फिर आगे समझा जाएगा। तो ये इतना हमने कर लिया। फिर लिखा है जे के अगल बगल ओ नहीं आना चाहिए, तो जे के अगल बगल ओ नहीं आना चाहिए, और क्यू जो है मिड पॉइंट में आएगा, क्यू एम के अगल बगल नहीं आएगा। अब देखो क्यू अगर एम के अगल बगल नहीं आएगा, क्यू अगर एम के अगल बगल नहीं आएगा तो हम यहाँ नहीं रख सकते, तो क्यू कहाँ रखेंगे, क्यू हमारा यहाँ हो जाएगा। और फिर इसके बाद जे ओ के अगल बगल नहीं आएगा, जे तो यहाँ आ चुका है, तो ये हमारी कंडीशन भी खत्म हो गई, ये भी कंडीशन खत्म हो गई, क्यू मिड वाली खत्म हो गई, क्यू एम के आसपास आएगा, ये भी खत्म हो गई। तो देखा जाए तो हमारी ये PUZZLE पूरी तरीके से डेवलप हो गई या बन गई है। तो जे आ, हमारा क्या बाकी रह गया, के बाकी रह गया, के अभी नहीं आया, तो के यहाँ आ जाएगा और इस तरह हमारी PUZZLE का आंसर आ गया। अब ये है कि हमने जैसे कहा था कि एम से दो छोड़ के एल इधर भी आ सकता था, यहाँ भी हो सकता था, तो वो अब आपका होमवर्क है। आप इन कंडीशंस को नोट करके आप देखिए कि आखिर ये कंडीशंस क्यों गलत होंगी। ये इतना काम आपको खुद करना है कि आपको एम से एक बार ए दो छोड़ के एल यहाँ रखना है, इस कंडीशन में भी एम से एक दो छोड़ के एल यहाँ एक बार रखना है, एक बार एम एक दो छोड़ के एल यहाँ रखना है, और फिर देखना है कि ये कंडीशंस क्यों गलत हो रही है। इससे आपकी ही अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगी, और अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने का एकमात्र और सबसे सरल तरीका भी कह सकते हैं और सबसे हार्ड तरीका वही है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें और निगे और जो केसेस कठिन हो रहे, गलत हो रहे हैं, जो आप जब आप बनाते हैं PUZZLE को तो जो पॉसिबिलिटी गलत हो जाती है उसको समझें कि वो गलत हो क्यों रही है, कैसे इसका हम जल्दी जल्दी पता लगा सकते हैं कि वो पॉसिबिलिटी गलत ना हो। तो उसके लिए मैक्सिमम प्रैक्टिस, जितनी ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कर लेंगे आप उतने ही आसानी से एग्जाम में जाके पेपर को दे पाएंगे। तो I hope आपको ये PUZZLE पसंद आई होगी। अगर PUZZLE पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, नीचे लाइक कर दें और कमेंट करें। इसके अलावा ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में अपने फ्रेंड्स को शेयर करें और हमारी हेल्प करें इसके। तो आगे आने वाली तो अब हमें मेरे ख्याल से अब आज इसके बाद पाँच पहले आ गई थी और दो सेवन पजल्स हो गई होंगी। अब आगे और भी पजल्स आएंगे, टोटल फिफ्टी PUZZLE आपको मिल जाएंगे SBI PO prelims के लिए। और आप इतना प्रैक्टिस कर लीजिएगा इस मंथ अप्रैल में, फिर मई में तो नेक्स्ट फिफ्टी पजल्स आई जाएंगी। इस मंथ इसमें इसमें मैक्सिमम टू मैक्सिमम प्रैक्टिस कर लीजिए और फिर नेक्स्ट मंथ और प्रिपरेशन करिए। फिर जैसे नोटिफिकेशन आएगा फिर और अच्छी अच्छी चीज़ें जो आपके एग्जाम में काम आए, जिससे आपको एग्जाम में हेल्प हो सके, उसको हम लेके आएंगे। तो I hope ये आपको समझ में आए। Thank you and have a nice day, और शेयर करें मैक्सिमम टू मैक्सिमम।